नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूँ आप ही यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, हम लोग यहाँ डिस्कशन करने वाले हैं अबाउट IREDA के बारे में, बिकॉज कंपनी ने आज अपना क्वार्टरली रिजल्ट अनाउंस किया, तो चेक करेंगे रिजल्ट कैसा आया है। तो देख सकते हैं IREDA का रिजल्ट आपके सामने में है। यहाँ पर जो भी नंबर हम लोग यहाँ डिस्कशन करेंगे that would be in lakh and comparison जो करेंगे that would be yearly and quarterly basis में आपका कंपैरिजन होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जहां पर आ, सबसे पहला चाहिए फ्रेंड्स, ये जो है ये आपका लास्ट ईयर का रिजल्ट है। कंपनी ने आज रिजल्ट अनाउंस किया है, ये आपका प्रीवियस क्वार्टर मार्च का रिजल्ट है। यहाँ पर आ, सबसे पहला चाहिए रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन को चेक करेंगे तो देख सकते हैं कैसा है, interest income, fees and income, ये सबको जोड़ने के बाद टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन बना। आ, देख सकते हैं कितना है, one lakh sixty two thousand nine fifty four का अभी आया है। लास्ट ईयर था one lakh seventeen thousand six sixty two. तो रेवेन्यू में अच्छा खासा जंप है, साल दर साल कितना 38%, अड़तीस परसेंट का जंप यहाँ पर देखने को मिल रहा है, बढ़कर आ रहा है, उछाल देखने को मिल रहा है। क्वार्टरली बेसिस में वन लाख फिफ्टी वन से बढ़कर के वन लाख सिक्सटी टू हो गया, यहाँ भी आठ परसेंट का ग्रोथ है, जंप देखने को मिला। तो बहुत ही शानदार रेवेन्यू के टर्म से बहुत ही शानदार है। टोटल इनकम को चेक किया जाएगा, यानी अदर इनकम जोड़ने के बाद वन लाख सिक्सटी थ्री अभी है, लास्ट था one lakh seventy nine, previous quarter में था वन लाख फिफ्टी वन। तो रेवेन्यू में अच्छा खासा उछाल देखने को मिल रहा है ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस में। अब इस रेवेन्यू को जनरेट करने में या टोटल इनकम को जनरेट करने में कितना खर्च हुआ, एक्सपेंस क्या रहा, तो देख सकते हैं one lakh seventeen thousand forty seven का अभी है, लास्ट ईयर था सेवेंटी नाइन थाउजेंड। तो देख सकते हैं एक्सपेंस यानी कि खर्च में अच्छा खासा उछाल देखने को मिल रहा है। रेवेन्यू तो बढ़ा लेकिन एक्सपेंस भी बहुत अच्छा खासा बढ़ा है, तो ये थोड़ा नेगेटिव हो गया। एंड प्रीवियस क्वार्टर से भी चेक कीजिएगा तो एक लाख तीन, वन लाख थ्री से बढ़कर के वन लाख सेवनटीन हो गया, तो एक्सपेंस में अच्छी खासी यहाँ पर बढ़त देखने को मिल रही है। इस इनकम को और एक्सपेंस से माइनस कीजिए तो आपका देखिए profit loss before exceptional item आ जाएगा, एबिटिडा आ जाएगा। तो forty five thousand nine ninety का अभी आ रहा है, लास्ट ईयर था thirty seven thousand nine eighty nine, साल दर साल में उछाल है, लेकिन क्वार्टरली बेसिस में forty seven thousand five seventy three से गिर करके forty five thousand nine ninety हो गया। तो यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, एक्सपेंस में बढ़त होने के कारण कंपनी का एबिटिडा में गिरावट देखने को मिल रहा है। चेक करेंगे कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या फिर नेट प्रॉफिट क्या है टैक्स माइनस करने के बाद। तो देखिए यहाँ पे दो तरह का टैक्स है, एक तो हो गया करंट टैक्स और दूसरा है डेफर्ड टैक्स। यहाँ पर देखिएगा डेफर्ड टैक्स दोनों को अगर आप देख लीजिए, यहाँ पर है करंट टैक्स, यह है डेफर्ड टैक्स, सब कुछ माइनस करने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट अभी बताया जा रहा है thirty eight thousand seven seventy four का बताया जा रहा है, अभी आया है। लास्ट ईयर था twenty eight thousand four seventy three, तो साल दर साल अच्छा खासा नेट प्रॉफिट में उछाल है छत्तीस परसेंट का, थर्टी सिक्स परसेंट का। एंड क्वार्टरली बेसिस में देख सकते हैं thirty eight thousand three sixty nine से बढ़ करके seven seven thirty eight thousand seven seventy हो गया। तो क्वार्टरली बेसिस में वन परसेंट का यहाँ पर उछाल देखने को मिल रहा है। तो नेट प्रॉफिट में उछाल है ईयरली एंड क्वार्टर बेसिस दोनों में, बिकॉज यहाँ पर देखिएगा प्रीवियस क्वार्टर में यहाँ पर जो डिडक्शन था वो ज्यादा था इन कंपैरिजन टू अभी। अब है कंपनी का हम लोग चेक करेंगे ईपीएस, अर्निंग पर शेयर को चेक करेंगे तो 1.44 का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था 1.25, तो ईपीएस में भी देख सकते हैं उछाल है। एंड ये साल दर साल एंड क्वार्टरली बेसिस में ईपीएस 1.43 से बढ़कर के 1.44 हुआ है। तो रिजल्ट जो रहता है, रेवेन्यू के मामले में भी ठीक ठाक है एंड नेट प्रॉफिट में उछाल देखने को मिलता है, तो IREDA का रिजल्ट अभी ठीक ठाक है। अब सब कुछ डिपेंड करेगा मार्केट के मूड माहौल के ऊपर, जैसे ग्लोबल डोमेस्टिक सेंटिमेंट कैसा रहेगा उसके ऊपर। एंड 240 के ऊपर में अगर यहाँ से IREDA निकलता है, 240 के ऊपर अगर जाता है तो आपको अच्छा खासा यहाँ पर उछाल देखने को मिल सकता है, अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है IREDA के शेयर में। सो ये था complete update regarding IREDA result. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा देन वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.